हाय एवरीवन, सो मैं हूं bhawna bathla from the wheel of fortune 369 से आप सभी की tarot कार्ड रीडर, और आज हम चेकआउट करने वाले हैं आपके पर्सन की MORNING THOUGHTS, उनकी मॉर्निंग फीलिंग्स, उनकी डीप थॉट्स, डीप इंटेंशंस क्या है उनकी, ठीक है। आज ये हम चेकआउट करेंगे अपनी रीडिंग में, ठीक है। लेकिन उससे पहले अगर आप नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आए जब भी मैं कोई न्यू वीडियो पोस्ट करती हूँ। आप चाहते हैं ना मैं आपके लिए और ऐसी वीडियोस बनाऊँ तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक करना है। आप चाहें तो मेरा WhatsApp GROUP भी ज्वाइन कर सकते हैं या हमारी टीम को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं हमारे प्रोडक्ट्स के लिए, जिनका नंबर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। कमेंट में दिए गए किसी भी नंबर पे कॉन्टैक्ट नहीं करना है। एंड, uh, जो आज की ये रीडिंग है ये जनरल, जनरल TIMELESS और स्पेसिफिकली आप सभी के लिए है, कलेक्टिव रीडिंग है, किसी स्पेसिफिक पर्सन की रीडिंग नहीं है। जितना पर्सन भी ये रीडिंग रेजोनेट करे ना रखो, बाकी चीज़ों को इग्नोर करो, ठीक है। एंड ऑफ कोर्स अगर जब मैं कार्ड्स को शफल करूँ तो अपने पर्सन के बारे में सोचें ताकि uh, ये जो रीडिंग है ना आपके साथ एक अच्छे लेवल से रेजोनेट करे, ठीक है ना। चलो तो देखते हैं फिर आपके पर्सन के MORNING THOUGHTS, मॉर्निंग इंटेंशन, उनकी deep intention, deep feeling, subconscious mind में आखिर क्या है। तो please divine universe, angels, spirit guides बताएं मेरे व्यूअर्स को जिस पर्सन के साथ वो डील कर रहे हैं उस पर्सन की डीप इंटेंशन आज सुबह क्या है, डीप थॉट्स उनके सबकॉन्शियस माइंड में आज सुबह क्या कुछ है जो चल रहा है। तो सबसे पहले क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी आ गई, okay <clears throat> okay, seven of cups, hmm and three of pentacles, okay, four of cups, sun, bottom में देख लेते हैं, seven of wands. Please divine universe, angels बताएं मेरे व्यूअर्स को जिस पर्सन के साथ वो डील कर रहे हैं, ठीक है, जिस पर्सन के साथ मेरे व्यूअर्स डील कर रहे हैं उनके आज morning deep intention, subconscious mind feelings क्या है। Stress, okay, ordinariness, postponement, okay, waiting energies है, ये कार्ड अपने आप उठ कर आया है, स्किज़ोफ्रेनिया, टोटलिटी। बॉटम में हमारे पास है सॉरो। ओके, सो यहाँ पर मुझे ऐसा दिख रहा है like all zodiac signs are covered here, right. तो यहाँ पर जिस पर्सन के साथ आप डील कर रहे हो ना उन पर्सन के ज़ोडिएक साइंस यहाँ पर है Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn and Aries, Leo, Sagittarius, यानी ऑलमोस्ट सारे ही ज़ोडिएक साइंस ना लाइक यहाँ पर हैं, ठीक है। तो आज जैसे हम चेकआउट कर रहे हैं ना आपके पर्सन के डीप थॉट्स, डीप फीलिंग्स, तो मुझे ऐसे दिख रहा है जैसे आपके पर्सन ना बहुत मतलब इस तरीके की एनर्जी में है जब वो ना सोचते हैं ठीक है यार अब मुझे आगे बढ़ जाना चाहिए, अब मुझे मूव ऑन करना चाहिए, ठीक है। लेकिन फिर ही कहीं ना कहीं जैसे उनके दिमाग में ये ख्याल आ जाता है कि यार अगर मैं आगे बढ़ा, ठीक है, तो मैं नहीं जी पाऊंगा, क्योंकि उन्हें कहीं ना कहीं ना अपनी ज़िंदगी आप ही के साथ बितानी है, अपना फ्यूचर वो आपके साथ सोचते हैं, ठीक है। उनकी ना ऐसी एनर्जी है जहाँ पर वो ना अपना फ्यूचर, अपनी लाइफ आपके साथ स्पेंड करना चाहते हैं, आपसे शादी करना चाहते हैं और ड्रीम्स में, ख्यालों में कहीं ना कहीं आपके बारे में सोचते रहते हैं। उनको ऐसा लगता है ये मेरी ज़िंदगी का ना सबसे लाइक वो ये जो स्ट्रेस है ना मेरी ज़िंदगी का, वो तभी हटेगा जब वो आपके साथ जुड़ेंगे वापस। आपके पर्सन की जो स्ट्रांगली मुझे ऐसे फीलिंग्स दिख रही हैं जैसे वो कहीं ना कहीं ना बहुत लाइक एक्सपेक्ट करते हैं कि जैसे, या फिर वो ये शायद आ, दिल से ही मैं कहूँगी कि वो महसूस करते हैं जैसे आप ना बदल चुके हो। अब उन्हें ऐसा लगता है जैसे अब ना आपके एक्सपेक्टेशंस, आपकी शिकायतें, ये चीज़ें ना जैसे बदल चुकी हैं, ठीक है, आपका नज़रिया बदल चुका है। उन्हें प्यार था आपके नेचर से, आपकी इंटेलिजेंस से, आपसे, ठीक है, और उनको ऐसा लगता है जैसे आप ना आ, वही बदल चुका है। उनको ऐसी सोच है उनकी। उनको ना आ, मतलब आ, उन्हें कहीं ना कहीं या तो मैं कहूँगी कि ऐसा लगता है जैसे वो ना इंतज़ार कर रहे हैं आपके सुधरने का। नहीं, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप में कुछ गड़बड़ है या आप कुछ गलत हो, ठीक है, और आपको सुधरना चाहिए, नहीं, लेकिन उनके नज़रिया ही ऐसा है। वो ना कहीं ना कहीं एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ठीक है मैं ना वेट करूँगा, मैं वेट कर रहा हूँ कि वो कब सुधरे तब मैं आऊँ उनकी ज़िंदगी में, ठीक है, कब वो वापस पहले जैसी हो जाए, मुझसे कोई एक्सपेक्टेशन ना रखें। पहले आपका ये नेचर था, आप छोटी छोटी चीज़ों में कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते थे, है ना, छोटी छोटी बातें उनकी मान लेते थे, निगलेक्ट करते थे उन चीज़ों को, इग्नोर कर देते थे, वो कॉल नहीं कर रहे आप कर लोगे, ठीक है। लेकिन अब क्या चीज़ है ना, अब ऐसा हो चुका है कि आप ना एक्सपेक्टेशंस बढ़ चुकी हैं, तो कहीं ना कहीं वो ये थोड़ा एक्सपेक्ट कर रहे हैं। लाइक ये फोर ऑफ कप्स का भी एनर्जी है ना, तो ये यही शो कर रही है जैसे वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप थोड़ा सुधरो, ये कहीं ना कहीं उनकी सोच है। उनको ना ऐसा, आपकी जो पर्सन है ना जनरली वो बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल नेचर के हैं, उनके लिए ना अपना प्रैक्टिकल नेचर, अपने आसपास के लोग ज़्यादा ज़रूरी हैं, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज जो उनको लेकर है, उनकी फैमिली को लेकर है ना, वो बहुत स्ट्रॉन्ग है, ठीक है, वो है उनकी लाइफ में, ठीक है। और वो ना कहीं ना कहीं सबके प्रति उनकी कोई ना कोई जिम्मेदारी है, ठीक है, और उनको सबके प्रति अपनी जिम्मेदारियों को पूरा भी करना है, राइट। और आप थोड़े ऐसे नेचर के हो जो ना थोड़ा मतलब इमोशनल हो चुके हो, राइट? आप थोड़ा इमोशनल हो उनको लेकर, चीज़ों को लेकर, तो वो कहीं ना कहीं ना आपसे थोड़ा एक्सपेक्ट करते हैं कि अब आप प्रैक्टिकल हो, आप भी उनकी तरह लोगों के बारे में सोचो। वो थोड़ा ना ऐसे नेचर के हैं आपके पर्सन जो मतलब पैसों के बारे में सोचेंगे, पैसे बचाने के बारे में सोचेंगे, आ, या फिर मैं कह लूँ कि बहुत ज़्यादा अपनी फैमिली को लेकर सोचेंगे, ठीक है। बाहर वालों से शायद कम्युनिटी से, सोसाइटी से इतना डिफरेंस नहीं पड़ता उनको, बट मे बी उनका नेचर ना थोड़ा ऐसा है। एंड वो आपसे भी एक्सपेक्ट करते हैं कि आप भी ना ऐसे ही बन जाओ, ठीक है, थोड़े प्रैक्टिकल बन जाओ, ठीक है, इमोशनलेस, इमोशनल फूल बनना बंद कर दो, क्योंकि आपका थोड़ा नेचर ऐसा है कि आप ना जल्दी से इमोशनल हो जाते हो। आपसे अगर कोई भी आकर कुछ बात करेगा ना तो you were like कि आप अपनी पूरी बात सामने वाले को बता देते हो, उस पर भरोसा करके। ट्रस्ट आपको सामने वाले पर ना बहुत जल्दी हो जाता है, ऐसा आपका थोड़ा नेचर है, ठीक है। वो कहीं ना कहीं ना मुझे ऐसा दिख रहा है जैसे या तो मे बी जब ये नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन भी आई थी तो शायद आपके पर्सन आप में बहुत ज़्यादा कमियां निकालने लग गए थे, हमेशा आपको ये कहते रहते हैं तुझे ऐसे नहीं बोलना चाहिए था, तुझे ये नहीं करना चाहिए था। कई बार ये सिचुएशन भी मुझे देखने को मिल रही है जैसे आपके साथ रही है कि जो आपके पर्सन है ना वाज टोटली लाइक जो कहते हैं ना कि मतलब अपना ब्लेम अपने ऊपर तो एक्सपेक्ट लेना ही नहीं है उन्होंने, वो ब्लेम जो देना है वो आपको देना है उन्होंने, ठीक है। तो ऐसी उनकी एनर्जी है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिख रहा है जैसे आपके पर्सन ना कोशिश बिल्कुल जैसे मैंने कहा कि करते हैं आगे बढ़ने की, ठीक है, लेकिन फिर रुक भी जाते हैं वो, उनको भी ना कहीं मे बी अगर शायद वो थर्ड पार्टी सिचुएशन में भी अगर फंसे हुए हैं तो मुझे ऐसे दिख रहा है जैसे थर्ड पार्टी के साथ भी उनका कोई अच्छा पॉजिटिव कनेक्शन तो नहीं है, ठीक है। वहां पर ना उनको ऐसा महसूस होता है कि उनको जो उनका स्ट्रेस खत्म होता है, ठीक है, जो उनकी लाइफ में जो प्रॉब्लम्स हैं वो आपसे बात करके उनको ऐसा महसूस होता है जैसे वो सब खत्म ही हो रही हैं, ठीक है। वो ना उनको ऐसा ही महसूस होता है जैसे आपसे बात करके ना अब सब कुछ सही हो जाएगा, वो ऐसी एनर्जी में रहते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं ना वो अभी भी ऐसी एनर्जी में है जहां पर ना वो आपको लेकर किसी पॉइंट्स पर गलत हैं। ये चीज़ आप शायद अच्छे से समझ सको कि उनको ऐसा महसूस होता है कि आप किसी पॉइंट पर गलत हो, ठीक है। और वो ना आ, मतलब ये ऐसा सोचते हैं आपको लेकर कि नहीं आ, वो अपने आप सुधरेगी तो मैं उसके पास जाऊंगा, वो या तो कॉल करेगी तो मैं उससे बात करूंगा। उन्हें ऐसा लग रहा है कि जैसे आपने कभी ट्राई ही नहीं करा उनसे बात करने का, उन्हें ऐसे लग रहा है आपने कभी कोशिश ही नहीं करी है, ठीक है, आप उनसे शायद बात ही नहीं करना चाहते हो, या मतलब आपको लेकर काफ़ी गलतफहमियों में, काफ़ी कन्फ्यूजन्स की एनर्जी में आपके पर्सन मुझे यहाँ पर दिख रहे हैं। और ये नो कॉन्टैक्ट ऐसी सिचुएशन है जहाँ पर आज आ, सुबह भी आपके पर्सन ना इस सौरों की एनर्जी में परेशान हुए दिख रहे हैं। उनको समझ नहीं आ रहा उनको क्या करना चाहिए, क्या एक्टिविटी उन्हें लेनी चाहिए, क्या नेक्स्ट स्टेप्स उन्हें लेने चाहिए, क्या एफर्ट्स उन्हें डालने चाहिए। ठीक है, तो ऐसी आपके पर्सन की ना कहीं ना कहीं मुझे एनर्जी दिख रही है जहाँ पर वो ना ये समझ नहीं पा रहे हैं। बट यहीं पर ये सन का कार्ड है जो कि अगेन बहुत पॉजिटिविटी इस रिलेशनशिप में दे रहा है। ठीक है, और कहीं ना कहीं ये कह रहा है कि चाहे कितनी ही मुश्किलें क्यों ना आ जाएं आपके रिलेशनशिप में, ठीक है, लेकिन अगर आप दोनों का साथ होना लिखा है ना तो डेफिनेटली आप दोनों साथ होगे। ठीक है, ऐसा नहीं है कि साथ नहीं होगे। ठीक है, चाहे कितना ही रिलेशनशिप में देखो प्रॉब्लम क्यों ना आ गई हो, चाहे कितना ही नो कॉन्टैक्ट ना आया हो, है ना, काफ़ी लॉन्ग टर्म रहा है ये नो कॉन्टैक्ट, लेकिन यहाँ पर देखो तो ये स्किज़ोफ्रेनिया और टोटलिटी का जो कार्ड है, दोनों ही ये शो कर रहा है कि आप दोनों का ट्रस्ट नहीं टूटा है। ट्रस्ट उनको भी आप पर है कि आप कहीं और जाने वालों में से हो नहीं, और ट्रस्ट आपको भी उन पर है। ठीक है कि चाहे वो थर्ड पार्टी की तरफ चला ही क्यों नहीं गया या मतलब कुछ भी है, लेकिन आप इतना आपको भरोसा है कि यार प्यार वो मुझी से करता है और लौट कर वापस उसे मुझे मेरे पास ही आना है, ऐसी आपकी एनर्जी है, है ना। दिल से कहीं ना कहीं आप चाह रहे हो। हाँ, ये नो कॉन्टैक्ट आपको बहुत परेशान कर देता है, दुखी कर देता है, लेकिन भरोसा आपका फिर भी नहीं टूटा है। चाहे आपके पर्सन ने कुछ ही क्यों ना करा हो, आपको इतना ज़रूर मालूम है कि आएगा और वो मेरे पास ही आएगा, कहीं और तो जाने से रहा। तो ये कहीं ना कहीं आज मुझे ना मॉर्निंग में आपकी आपके पर्सन की एनर्जीज दिख रही हैं। ब्यूटीफुल। चलिए और <clears throat> देखते हैं आपके पर्सन अगर आज सुबह आपको कुछ कहना चाहते हैं तो क्या कहे ये आपसे। Please divine universe angel spirit guides बताएं मेरे व्यूअर्स को। You make me feel adored. आपके साथ ही रहकर उन्हें बहुत अच्छा, बहुत हैप्पी महसूस होता है। ठीक है, स्माइल शायद ना उनकी जो चेहरे की वो हंसी है, उनकी स्माइल जो है वो आप ही हो। ठीक है, और आपको देखकर जैसे वो ब्लश करते हैं, जो स्माइल उनके चेहरे पर आती है, शायद इतनी फीलिंग्स, इतना प्यार और किसी से नहीं करा है कभी उन्होंने, और मुझे दिखता भी नहीं कि करेंगे, है ना। तो ऐसी उनकी एनर्जी है। So I think so this is all for today. Thank you so much. Bye bye, take care.